सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Examमंथन24x7 को और बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे आपको हमारी सभी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे।
हेलो स्टूडेंट, मैं विकास आप सभी का एग्जाम मंथन पर स्वागत करता हूं। देखिए, आज जो हम बात करने वाले हैं वो है congress k adhiveshan. आप सभी को भलीभांति पता है कि कांग्रेस के अधिवेशन, जो अधिवेशन होते हैं उनसे बहुत ज़्यादा एग्जामों में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि अधिवेशन किस सन में हुआ, कौन इसके अध्यक्ष रहे और इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण तथ्य होते हैं उनसे संबंधित जो प्रश्न होते हैं वो पूछे जाते हैं एग्जामों में। ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है, एक टॉपिक में हम इसे कवर करेंगे congress k adhiveshan. ठीक है ना, एक टॉपिक और आपके कम से कम यहाँ से चार या पांच क्वेश्चन कवर होंगे यदि आप कंप्लीट वीडियो देखते हो तो। ठीक है, देखिए जो बोर्ड पर लिखे हुए हैं आज हम उन अधिवेशनों को कवर करने वाले हैं। जो हमारे शेष बचते हैं उन्हें हम जैसे जैसे हम मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ते जाएंगे उन्हें भी कवर करते जाएंगे साथ ही साथ। कारण क्या है, क्योंकि कुछ अधिवेशन ऐसे हैं जिनसे एक तथ्य नहीं बल्कि कम से कम दस या बारह तथ्य बनते हैं, पॉइंट्स बनते हैं, दस या बारह पॉइंट्स बनते हैं, तो उन्हें हम आने आगे वाली वीडियोस के अंतर्गत कवर करेंगे जैसे जैसे हम बढ़ते चले जाएंगे। ठीक है, जो ये लिखे हुए हैं congress k adhiveshan, इनसे केवल एक या दो पॉइंट बनते हैं, इसीलिए इस वीडियो में हम उन अधिवेशनों को कवर करने वाले हैं जिनसे क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं और केवल वन लीनियर पॉइंट बनते हैं। ठीक है ना, सिंगल सिंगल पॉइंट बनते हैं, उन पर हम बात करते हुए चलेंगे, उनके सन देखते हुए चलेंगे, अध्यक्ष देखते हुए चलेंगे और जो हमारे अधिवेशन की विशेषता है उन्हें देखते हुए चलेंगे। ठीक है, तो आपका काम है वीडियो के एंड तक देखते रहना। इससे पहले तीन या चार वीडियो कंप्लीट हो चुकी हैं हमारी मॉडर्न हिस्ट्री की, जिन्होंने नहीं देखी वो जाकर देख सकते हैं इस वीडियो के बाद। ठीक है, तो आइए हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे अधिवेशन का सन, अधिवेशनों का क्या सन रहा। दूसरे पर हम बात करेंगे उनका स्थान क्या रहा, ठीक है, दूसरे पर स्थान। तीसरे पर हम बात करेंगे अध्यक्ष, और चौथे पर बात करेंगे हम इनसे संबंधित जो हमारे महत्वपूर्ण तथ्य बनते हैं उन पर। ठीक है, देखिए सबसे पहला अधिवेशन लेते हैं हम, वो है अठारह सौ पिचासी का अधिवेशन। अठारह सौ पिचासी का अधिवेशन, आप ये समझिए अठारह सौ पिचासी में ही कांग्रेस की स्थापना हुई। अठारह सौ पिचासी में ही कांग्रेस की स्थापना हुई थी। और कहां पर पहला अधिवेशन हुआ हमारा मुंबई में। इसके अध्यक्ष जो रहे वो रहे डब्ल्यू सी बनर्जी, यानी व्योमेश चंद्र बनर्जी इसके प्रथम अध्यक्ष रहे। और यदि बात पूछें इसमें कितने प्रतिनिधियों ने भाग लिया, तो इसमें कुल बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। कितने? बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। यदि पूछें इसके महा, महासचिव कौन थे, तो ए ओ ह्यूम थे। कौन थे? ए ओ ह्यूम इसके महासचिव थे। ठीक है ना, किसके? कांग्रेस के महासचिव ए ओ ह्यूम थे। ठीक है, देखिए पहले इसका नाम जो था वो था हमारा क्या, भारतीय राष्ट्रीय संघ। ठीक है, इसका नाम दादा भाई नौरोजी ने रखा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ठीक है, बेसिकली कांग्रेस थी क्या, कांग्रेस देखिए जब अंग्रेज और भारतीय आपस में लड़ रहे थे तो उन्होंने वो अपनी जो शिकायतें लेके जाते वो जाते किसके, अंग्रेजों के पास। तो अंग्रेजों ने सोचा क्यों ना एक ऐसा संगठन बना दिया जाए जिसमें आपस में जो भारतीय हैं वो लड़ते रहें, अपनी प्रॉब्लम सोल्व करते रहें, हमारे पास सिरदर्दी ना लेकर आए। तो जब ये इसकी स्थापना की गई भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की, कोई पार्टी नहीं बल्कि एक ऐसी संस्था थी जिसमें सभी अपनी परेशानियों को रखते थे भारतीय और उनका सॉल्यूशन होता था, उसके लिए अधिवेशन होते थे केवल और केवल। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं दूसरा अधिवेशन। दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी में हुआ, अठारह सौ छियासी में हुआ। पहला पिचासी, दूसरा छियासी, तीसरा सतासी और चौथा अठासी। लगातार आपको चार याद रखने हैं। यदि बात करें दूसरा, तो दूसरा हमारा अठारह सौ छियासी में हुआ। कहां पर हुआ? तो कोलकाता में हुआ। कहां पर? कोलकाता में अधिवेशन हुआ, ठीक है ना। कहां पर? कोलकाता में अधिवेशन हुआ। बात करें इसके अध्यक्ष कौन रहे, तो इसके अध्यक्ष रहे कौन? दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी, दादा भाई नौरोजी इसके अध्यक्ष रहे। दादा भाई नौरोजी ना कि केवल अठारह सौ छियासी के कांग्रेस अधिवेशन के अध्यक्ष रहे, बल्कि अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छह इन तीन कांग्रेस के अधिवेशनों की अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने करी। तो यहां से दो क्वेश्चन बनते हैं, सर्वाधिक कांग्रेस के अधिवेशनों की अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति कौन थे? तो वो दो व्यक्ति थे जिन्होंने तीन तीन कांग्रेस के अधिवेशनों की अध्यक्षता की। वो थे कौन? पंडित जवाहरलाल नेहरू और दादा भाई नौरोजी। पंडित जवाहरलाल नेहरू और दादा भाई नौरोजी, ठीक है। ठीक, नेक्स्ट हम लेते हैं अठारह सौ सतासी का। अठारह सौ सतासी का जो कांग्रेस का अधिवेशन था वो मद्रास में हुआ। कहां पर? मद्रास में हुआ। यदि पूछे इसके अध्यक्ष कौन थे तो बदरुद्दीन तैयब इसके अध्यक्ष थे और यह पहले कांग्रेस के मुस्लिम अध्यक्ष थे। कौन थे? कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे कौन? बदरुद्दीन तैयब, जो कि अठारह सौ सतासी के मद्रास अधिवेशन की अध्यक्षता की। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ अट्ठासी। देखिए अठारह सौ अट्ठासी का था कांग्रेस का अधिवेशन था वो इलाहाबाद में हुआ। कहां पर? इलाहाबाद, जिसका वर्तमान में नाम क्या है? प्रयागराज है, ठीक है ना। प्रयागराज कह सकते हैं या फिर इलाहाबाद कह सकते हैं, ठीक है ना। इलाहाबाद इसलिए नहीं कहना क्योंकि वर्तमान का नाम जो है वो क्या है? प्रयागराज है। लेकिन ऑथेंट जो बुक है उनमें अभी भी क्या लिखा हुआ है? इलाहाबाद लिखा हुआ, जिनका न्यू एडिशन नहीं आया है। तो आपको याद रखना है अठारह सौ अट्ठासी का जो कांग्रेस का अधिवेशन था वो प्रयागराज यानी इलाहाबाद में हुआ। इसके अध्यक्ष कौन रहे? वो जॉर्ज यूले रहे। जॉर्ज यूले इसके अध्यक्ष रहे। और इनसे संबंधित आपको ये चीज याद रखनी है कि प्रथम अध्यक्ष कांग्रेस के कौन, या तो हम ये कह सकते हैं कि प्रथम गैर भारतीय, प्रथम गैर भारतीय कांग्रेस के अध्यक्ष कौन रहे? जॉर्ज यूले रहे। अठारह सौ अट्ठासी के प्रयागराज या फिर इलाहाबाद अधिवेशन के अध्यक्ष रहे। ठीक है, दूसरा हम कह सकते हैं कि प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष, प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष, ठीक है, आपको याद रखना है। ठीक, नेक्स्ट हम लेते हैं अठारह सौ छियानवे का। अठारह सौ छियानवे का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कोलकाता में, कलकत्ता में, और इसके जो अध्यक्ष रहे वो रहे रहमतुल्लाह समानी। कौन? रहमतुल्लाह समानी इसके अध्यक्ष रहे। और इससे संबंधित आपको ये बात याद रखनी है, पहली बार, पहली बार कांग्रेस के किस अधिवेशन में वंदे मातरम गाया गया?
कांग्रेस के किस अधिवेशन में प्रथम बार वंदे मातरम गाया गया? वो था अठारह सौ छियानवे का कलकत्ता अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता रहमतुल्लाह समानी ने की थी। ठीक है, ये चीजें आपको याद रखनी है इस अधिवेशन से संबंधित। नेक्स्ट हम बात करते हैं 1905 का कांग्रेस का अधिवेशन। उन्नीस का उन्नीस सौ पांच का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कहां पर? वाराणसी में, और इसके अध्यक्ष रहे गोपाल कृष्ण गोखले। कौन? गोपाल कृष्ण गोखले इसके अध्यक्ष रहे। यदि बात करें इससे संबंधित आपको क्या चीज याद रखनी है, तो इससे संबंधित आपको याद रखना है कि स्वदेशी बंग भंग आंदोलन, स्वदेशी बंग भंग आंदोलन का समर्थन किया किसने? कांग्रेस के इस अधिवेशन या फिर कह सकते हैं गोपाल कृष्ण गोखले ने। ठीक है, क्या था स्वदेशी बंग भंग आंदोलन? स्वदेशी बंग भंग आंदोलन ये था जब हमारा बंगाल विभाजन हो रहा था उस समय पर स्वदेशी चीजों का प्रयोग करना शुरू किया गया, ठीक है ना, विदेशी चीजों का बहिष्कार किया गया, ये था स्वदेशी बंग भंग आंदोलन। ठीक है, तो उस समय पर कांग्रेस का कौन सा अधिवेशन हुआ? 1905 का वाराणसी अधिवेशन हुआ, जिसकी अध्यक्षता गोपाल कृष्ण गोखले ने करी और उन्होंने स्वदेशी बंग भंग आंदोलन का समर्थन किया। तो यहां से क्वेश्चन इस प्रकार पूछा जाएगा कि जब बंगाल विभाजन हो रहा था तो उस समय पर कांग्रेस का अधिवेशन कहां पर हुआ? तो उस समय पर कांग्रेस का अधिवेशन हुआ वाराणसी में। और जिस समय पर बंगाल विभाजन हो रहा था उस समय पर कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता किसने की? तो वो थे, कौन व्यक्ति थे? गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, हुआ कहां पर? वाराणसी। सन कौन सा था? 1905। ठीक है, नेक्स्ट हम लेते हैं 1906। 1906 का कहां पर हुआ? कलकत्ता में हुआ। 1906 का कलकत्ता में हुआ। इसकी अध्यक्षता की किसने की? दादाभाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की। किसने? दादाभाई नौरोजी ने इसकी अध्यक्षता की। यदि पूछे इससे संबंधित तो सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग जो किया गया कांग्रेस के किस अधिवेशन में किया गया? तो सबसे पहले स्वराज शब्द का प्रयोग कांग्रेस के 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में किया गया, जिसकी अध्यक्षता दादाभाई नौरोजी ने की, जिसकी अध्यक्षता दादाभाई नौरोजी ने की थी। नेक्स्ट हम लेते हैं 1907 का अधिवेशन। 1907 का अधिवेशन सूरत गुजरात में हुआ। कहां पर? सूरत गुजरात में हुआ 1907 का कांग्रेस का अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की, रास बिहारी बोस ने की। और इसमें कांग्रेस दो भागों में टूट का टूट गया, उदारवादी और उग्रवादी, यानी गरम दल और नरम दल में टूट गया। तो सबसे पहले पूछा जाएगा कि 1907 का अधिवेशन कहां पर हुआ, तो वो हुआ हमारा कहां पर? सूरत में, गुजरात में। इसकी अध्यक्षता किसने की? रास बिहारी बोस ने की। ऐसा कौन सा अधिवेशन था कांग्रेस का जिसमें कांग्रेस दो भागों में टूट गया, यानी विभाजन हो गया? वो था 1907 का सूरत अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता रास बिहारी बोस ने की थी। ठीक है, ये चीजें आपको इस अधिवेशन से याद रखनी है। इस प्रकार क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। बात करते हैं 1911 का अधिवेशन। 1911 का अधिवेशन हुआ कलकत्ता में। कहां पर? कलकत्ता में अधिवेशन हुआ 1911 का, और इसकी अध्यक्षता, अध्यक्षता जो की वो की विशन नारायण धर ने। विशन नारायण धर ने इसकी अध्यक्षता की। यदि बात करें इससे संबंधित आपको क्या चीज याद रखनी है, वो है कि जनगणमन, जनगणमन सबसे पहले कांग्रेस के किस अधिवेशन में गाया गया, तो वो था 1911 का कलकत्ता अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता विशन नारायण धर ने की और सबसे पहले जनगणमन गाया गया।
ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं 1916 का कांग्रेस का अधिवेशन। 1916 का कांग्रेस का अधिवेशन लखनऊ में हुआ। कहां पर? लखनऊ में हुआ और इसकी अध्यक्षता अंबिका चरण मजूमदार ने की। इससे संबंधित आपको ये याद रखना है कि इस अधिवेशन में जो कांग्रेस है और मुस्लिम लीग है उन दोनों में आपस में क्या हुआ, समझौता हो गया। ठीक है ना, यानी गरम दल और नरम दल भी एक हो गए। और ये पूछा जाएगा कि, कि कांग्रेस के किस अधिवेशन में गरम दल और नरम दल आपस में एक हो गए थे, वो था 1916 का लखनऊ अधिवेशन। पूछा जाए किसमें अलग हुए थे तो वो था 1907 का सूरत अधिवेशन। पूछेगा कि जिसमें अलग हुए थे उसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो वो थे रास बिहारी बोस, और जिसमें एक हुए थे उसकी अध्यक्षता किसने की थी, तो वो थे अंबिका चरण मजूमदार। ठीक है, कहां पर हुआ था, तो लखनऊ में हुआ था। नेक्स्ट हम बात करें 1917 का कांग्रेस का अधिवेशन। 1917 का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कलकत्ता में, जिसकी अध्यक्षता किसने की, जिसकी अध्यक्षता की एनी बेसेंट ने। किसने? ऐसी एनी बेसेंट ने की। यह कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, चाहे वो भारतीय हो चाहे वो विदेशी हो, सब कुछ मिला के कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी, वो थी एनी बेसेंट, जो कि 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं 1925 का कांग्रेस का अधिवेशन। 1925 के कांग्रेस का अधिवेशन जो था वो कानपुर में हुआ और इसकी अध्यक्षता सरोजिनी नायडू ने की, जो कि भारत की प्रथम भारतीय कांग्रेस की महिला अध्यक्ष रही। ठीक है ना, जो एनी बेसेंट थी वो भारत की नहीं थी, इसीलिए कहाँ की थी, वो आयरलैंड की थी। इसीलिए अगर पूछे कि कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट, जो कि 1917 के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। यदि पूछे प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष तो वो थी सरोजिनी नायडू, जिन्होंने कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की 1925 में। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करते हैं 1931। 1931 का जो अधिवेशन था वो कराची में हुआ। कहां पर? कराची में हुआ, जिसकी अध्यक्षता किसने की? जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की। किसने? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की। और इससे संबंधित आपको ये बात याद रखनी है कि मूल अधिकारों की बात सबसे पहले कांग्रेस के किस अधिवेशन में की गई, तो कराची अधिवेशन 1931 में, जिसकी अध्यक्षता की वल्लभ भाई पटेल ने। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें उन्नीस सौ उनतालीस का कांग्रेस का अधिवेशन, तो उन्नीस सौ उनतालीस का कांग्रेस का अधिवेशन त्रिपुरी में हुआ। ठीक है, अध्यक्षता किसने की? सुभाष चंद्र बोस ने की। इसमें अध्यक्षता पद के लिए बहुत ज्यादा दिक्कतें हुई, क्योंकि महात्मा गांधी चाहते थे कि सीतारमैया जो है वो बने हमारे कांग्रेस के अध्यक्ष, लेकिन बना दिए गए सुभाष चंद्र बोस। तो सुभाष चंद्र बोस ने गुस्से में अध्यक्षता त्याग दी और कौन बना फिर? त्याग पत्र देने के बाद ना तो सीतारमैया बने ना ही सुभाष चंद्र बोस बने, उसके बाद बने कौन? राजेंद्र प्रसाद। कौन बने? राजेंद्र प्रसाद कांग्रेस के अध्यक्ष बने। किसके? उन्नीस सौ उनतालीस के त्रिपुरी अधिवेशन के, जब सुभाष चंद्र बोस ने अपना त्यागपत्र दे दिया और सुभाष चंद्र बोस ने त्यागपत्र देके फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की गुस्से में। किसकी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। ठीक है ना, इसी अधिवेशन में कहा था महात्मा गांधी ने कि सीतारमैया की हार समझो मेरी हार है। ठीक है, तो इसी को देखते हुए सुभाष चंद्र बोस ने कहा कि आप हारिए नहीं, हम हार जाते हैं और हम अध्यक्षता छोड़ देते हैं, आप जिसे चाहें उसे बना दीजिए। तो ना तो सीतारमैया बने और ना ही बने कौन?
ना ही बने सुभाष चंद्र बोस, त्यागपत्र के बाद बने कौन? राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जाते हैं किससे? कांग्रेस के अधिवेशनों से। जो शेष बचे हैं उन्हें हम आगे आने वाले लेक्चर्स के अंतर्गत कवर करेंगे डिटेल में। कुछ अधिवेशन ऐसे हैं जिन्हें वन लीनियर कवर नहीं किया जा सकता, जिन्हें हम डिटेल में पढ़ना जरूरी है। ठीक है, तो आइए हम एक बार देख लेते हैं कि इस, इससे किस प्रकार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कांग्रेस के अधिवेशनों से संबंधित। देखिए क्वेश्चन नोट करते रहना। सबसे पहला पूछा जाएगा कांग्रेस का प्रथम अधिवेशन किस सन में हुआ? अठारह में हुआ। कहां पर हुआ? मुंबई में हुआ। उसकी अध्यक्षता किसने की? डब्ल्यू सी बनर्जी ने की। और इससे संबंधित आपको क्या याद है? तो इससे संबंधित हमें यह याद है कि इसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया और इसके जो महासचिव थे वो थे ए ओ ह्यूम। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ छियासी, तो अठारह सौ छियासी का कांग्रेस का अधिवेशन जो हुआ वो कलकत्ता में हुआ, जिसकी अध्यक्षता दादा भाई नौरोजी ने की। दादा भाई नौरोजी ने सर्वाधिक कांग्रेस की अध्यक्षता की तीन बार, और तीन ही बार की थी जवाहरलाल नेहरू ने। तो ऑप्शन में जो भी हो आपको एक टिक करना है। अठारह सौ छियासी, अठारह सौ तिरानवे और उन्नीस सौ छह के कांग्रेस के अधिवेशन की अध्यक्षता की किसने? दादा भाई नौरोजी ने। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ सतासी, तो अठारह सौ सतासी का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ मद्रास में। इसकी जो अध्यक्षता की वो की बदरुद्दीन तैयब ने, जो कि प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे कांग्रेस के। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ अठासी, तो अठारह सौ अठासी का कांग्रेस का अधिवेशन जो था वो प्रयागराज में हुआ और उसकी अध्यक्षता किसने की? जॉर्ज यूले ने की, जो कि प्रथम गैर भारतीय या फिर प्रथम अंग्रेज थे कांग्रेस के अध्यक्ष। नेक्स्ट हम बात करें अठारह सौ छियानवे, तो अठारह सौ छियानवे का जो था वो कहाँ पर हुआ? वो कलकत्ता में हुआ, ठीक है ना। इसकी अध्यक्षता किसने की? रहमतुल्लाह समानी ने की और इसमें प्रथम बार वंदे मातरम गाया गया। नेक्स्ट हम बात करें उन्नीस सौ पाँच, तो जिस बार जिस टाइम पर आ, हमारा बंगाल विभाजन हुआ उसी टाइम पर हुआ था उन्नीस सौ पाँच का कांग्रेस का अधिवेशन, जो कि वाराणसी में हुआ और इसकी अध्यक्षता की गोपाल कृष्ण गोखले ने और इन्होंने स्वदेशी बंग भंग आंदोलन का समर्थन किया। नेक्स्ट हम बात करते हैं उन्नीस सौ छह का, तो उन्नीस सौ छह का हुआ कलकत्ता में और इसकी अध्यक्षता की दादा भाई नौरोजी ने और सर्वप्रथम स्वराज शब्द का प्रयोग किया। स्वराज शब्द का प्रयोग उन्नीस सौ छह के कलकत्ता अधिवेशन में किया। नेक्स्ट हम बात करते हैं उन्नीस सौ सात का, तो उन्नीस सौ सात का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कहां पर? सूरत गुजरात में और इसकी अध्यक्षता की किसने? रास बिहारी बोस में और इसमें कांग्रेस दो भागों में टूट गया, गरम दल और नरम दल। नेक्स्ट हम बात करते हैं उन्नीस सौ ग्यारह, तो उन्नीस सौ ग्यारह का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कलकत्ता में, जिसकी अध्यक्षता की विशन नारायण धर ने और इसमें सर्वप्रथम हमारा राष्ट्रगान गाया गया जनगण मन। नेक्स्ट हम बात करते हैं उन्नीस सौ सोलह, तो उन्नीस सौ सोलह का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ लखनऊ में, जिसकी अध्यक्षता की अंबिका चरण मजूमदार में। इसमें गर्म दल और नरम दल एक हो गए थे। नेक्स्ट हम बात करें उन्नीस सौ सत्रह का, तो उन्नीस सौ सत्रह का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कलकत्ता में, जिसकी अध्यक्षता की एनी बेसेंट ने, जो कि प्रथम महिला थी कांग्रेस के अध्यक्ष। नेक्स्ट हम बात करें उन्नीस सौ पच्चीस का, तो उन्नीस सौ पच्चीस का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ कानपुर में, जिसकी अध्यक्षता की सरोजनी नायडू ने, जो कि प्रथम भारतीय महिला थी जिन्होंने कांग्रेस की अध्यक्षता की। नेक्स्ट हम बात करें उन्नीस सौ इकतीस, तो उन्नीस सौ इकतीस का जो कांग्रेस का अधिवेशन था वो कराची में हुआ, जिसकी अध्यक्षता सरदार वल्लभ भाई पटेल ने की और इसमें सर्वप्रथम मूल अधिकारों की बात की गई। नेक्स्ट हम बात करें उन्नीस सौ उनतालीस, तो उन्नीस सौ उनतालीस का कांग्रेस का अधिवेशन हुआ त्रिपुरी में, जिसकी अध्यक्षता सुभाष चंद्र बोस ने की और इसी में अध्यक्ष पद को लेकर बहुत ज्यादा बवंडर खड़ा हुआ। और क्योंकि महात्मा गांधी चाहते थे सीतारमैया बने और महात्मा गांधी ने कहा भी था सीतारमैया की हार समझो मेरी हार है, इसी को देखते हुए सुभाष चंद्र बोस ने अपना त्यागपत्र दे दिया और अध्यक्ष बने कौन? राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, ये आपको याद रखना है। और इससे संबंधित ये याद रखना है कि इसी साल उन्नीस सौ उनतालीस में सुभाष चंद्र बोस ने फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की। किसकी? फॉरवर्ड ब्लॉक की स्थापना की थी। ठीक है, तो ये चीजें आपको याद रखनी है। कुछ चीजों पर और बात कर लेते हैं, जैसे कि आपको और क्या क्या याद रखना है उस पर बात करते हैं। दो तीन पॉइंट हैं वो भी आपको याद रखने हैं साथ ही साथ। सबसे पहला तो आपको ये पता ही होगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस किसने कहा? वो कहा दादा भाई नौरोजी ने। ठीक है ना, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। ठीक, एक दो चीजें आपको और याद रखनी है, जैसे कि सर्वाधिक अध्यक्षता करने वाले व्यक्ति, सर्वाधिक अध्यक्षता किसने की? अध्यक्षता तो दो व्यक्ति रहे, कौन कौन? वो रहे एक तो जवाहरलाल नेहरू, दूसरे दूसरे रहे नौरोजी, दादा भाई नौरोजी। दोनों ने तीन तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। कितनी बार? तीन तीन बार कांग्रेस की अध्यक्षता की थी। ठीक है, नेक्स्ट हम बात करें, आपको और क्या याद रखना, आपको एक और चीज याद रखनी है कि सबसे कम उम्र में, सबसे कम उम्र में कांग्रेस के अध्यक्ष कौन बने? वो थे अबुल कलाम आजाद। ठीक है, बात करें कि आजादी के बाद कौन अध्यक्ष बने, आजादी के बाद कौन अध्यक्ष बने, तो वो थे जेबी कृपलानी। कौन थे? जेबी कृपलानी। ठीक है, तो आपको ये चीजें याद रखनी है। सर्वाधिक अध्यक्षता किसने की? जवाहरलाल नेहरू और दादा भाई नौरोजी ने तीन तीन बार। यदि बात करें सबसे कम उम्र में अध्यक्ष कौन बने, वो थे अबुल कलाम आजाद। बात करें आजादी के बाद कौन अध्यक्ष बने, वो थे जेबी कृपलानी। और नाम किसने दिया, तो वो भी दादा भाई नौरोजी ने दिया, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस। पहला था भारतीय राष्ट्रीय संघ। ठीक है, तो ये थे हमारे क्या चीज, कांग्रेस के अधिवेशन। बताना वीडियो कैसी लगी, तो नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक आपका काम है वीडियो को शेयर कर देना और अच्छी लगी तो लाइक कर देना। ठीक है, अच्छे से रिवीजन करना, जितना हो सके उतनी अच्छे से पढ़ाई करना। ठीक, नेक्स्ट वीडियो मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.